Hello all of you. Okay, and last lecture में हमने वॉशिंग सोडे के कुछ पार्ट्स को क्लियर कर दिया था, जिसमें हमने देखा कि जो washing soda होता है, इट मीन्स धावन सोडा होता है, उसका केमिकल नेम क्या है, नेचुरल नेम क्या है, केमिकल फॉर्मूला क्या है आपका, ओके, और मैन्युफैक्चर इसको किस तरीके से हम कर सकते हैं। ठीक, इसके बाद हमने इसकी प्रॉपर्टी पे भी डिस्कस करा था, तो प्रॉपर्टी से ही स्टार्ट करेंगे आज, क्योंकि एक ही आपकी प्रॉपर्टी डिस्कस हुई थी। तो इसमें क्या रहेगा आपका, फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, उसमें कह रहा है इफेक्ट ऑफ हीट। तो हीट का क्या इफेक्ट पड़ता है इसमें, तो देखिए हमारा क्या है, वॉशिंग सोडे की अगर हम बात करें तो क्या है, Na2CO3.10H2O, क्योंकि हाइड्रेट होता है ना, डेकाहाइड्रेट। तो इस पे क्या होगा, जैसे ही हम इसको हीट प्रोड्यूस कराएंगे इस पे, तो ये क्या होता है कि जो हमारे WATER के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं इससे, यानी कि ये इक्वेशन क्या आ जाएगी, Na2CO3 plus ten H two O, यानी कि आप क्या करेंगे, हीट से इस आपके WATER के मॉलिक्यूल्स को क्या कर देंगे, सेपरेट कर देंगे, जो कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। ठीक है, क्या है, washing soda gets सोडियम कार्बोनेट after heat and boil, यानी कि क्रिस्टलीय सोडियम कार्बोनेट को गर्म करने पर यह सोडियम कार्बोनेट पे चेंज हो जाता है। इट मीन्स इसमें से WATER के मॉलिक्यूल्स क्या हो जाते हैं आपके, सेपरेट हो जाते हैं, इट मीन्स अलग हो जाते हैं। ओके, इसके बाद हमारा है next action with carbon dioxide. Carbon dioxide से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और नेक्स्ट लेक्चर में हमारा ये रहेगा भी, नेक्स्ट टॉपिक हमारा यही है बेकिंग सोडा। ओके, तो इसमें क्या है कि जैसे ही हम इसमें कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस करवाएंगे, ठीक है, या रिएक्ट करवाएंगे, तो उस कैटेगरी में ये किस में चेंज हो जाएगा, आपके बेकिंग सोडे में, जिसका केमिकल नेम होता है सोडियम हाइपोकार्बोनेट। ओके, इसके बाद नेक्स्ट में आपका रहेगा एक्शन विथ WATER. WATER के साथ रिएक्शन करानी है तो इस पे आप मेन याद रखेंगे कि कॉस्टिक सोडा बनेगा। क्या बनेगा, कॉस्टिक सोडा। तो इसको रिप्लेस आप कर सकते हैं इजली, मैंने आपको इसमें बता ही रखा है कि कैसे आप इक्वेशंस को तोड़ सकते हो और जोड़ सकते हो। किसके साथ करानी है, WATER के साथ। तो अगर मैं देखो इसको प्लस माइनस में तोड़ूं तो प्लस माइनस प्लस माइनस, तो WATER आपका क्या गेन करता है, H प्लस और OH माइनस। तो आपको पता है कि इसका प्लस इसके माइनस के साथ रिएक्ट करेगा, तो इस कैटेगरी में क्या बनेगा आपके पास, NaOH। ठीक हो गया, बचा क्या, यहाँ से H और यहाँ से आपका कार्बोनेट, यानी कि ये कार्बोनिल ACID बना देंगे H2CO3, जिसे हम कार्बन। तो मेन आप ये याद रखेंगे कि एक्शन विथ WATER, यानी कि वॉशिंग सोडे के अगर आप WATER के साथ रिएक्शन कराते हैं तो उस कैटेगरी पे आपके पास क्या बनता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे आप कॉस्टिक सोडा कहते हैं। इसके बाद है ACID, action with acid. Acid के साथ रिएक्शन करके क्या होगा, तो ACID के साथ रिएक्शन करने पे मेन उत्पाद के रूप पे आपकी क्या रिलीज होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या हो जाती है आपकी, रिलीज हो जाती है। इट मीन्स आपकी निकल जाती है। ठीक है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा इसके यूजेस, कहाँ कहाँ आप वॉशिंग सोडे का यूज़ कर सकते हैं। तो कहाँ कहाँ यूज़ है, देखो manufactures of sodium compound. Sodium के जितने भी कंपाउंड होंगे, चाहे सोडियम हाइड्रोक्साइड हो, सोडियम कार्बोनेट हो, ठीक है ना, तो ये सारे कंपाउंड बनाने में इसका यूज़ होगा। जैसे आपका बोरेक्स, ठीक है, बोरेक्स आपका एक सोडियम का कंपाउंड है, जैसे कॉस्टिक सोडा, ओके। इसके बाद है हमारा, इसमें हम क्या है, इसको क्लीनेस एजेंट के रूप में भी आप यूज़ कर सकते हैं। इट मीन्स आपका किसी चीज़ की सफाई के लिए आप यूज़ करेंगे। लेबोरेटरी प्रेजेंट, देखो ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट को आप सभी में कर सकते हैं, यानी कि चाहे हम कॉस्टिक सोडे के यूजेस पढ़ें या आप बेकिंग सोडे के पढ़ें या ब्लीचिंग पाउडर के पढ़ें, तो प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में जो ये वाला पॉइंट है आपका, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में ये पॉइंट आपका सभी में कॉमन रहेगा, क्योंकि सारे के सारे लेबोरेटरी एजेंट्स होते हैं, यानी कि सभी को हम लेबोरेटरी यानी कि लैब में आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट हमारा क्या है कि softening hard water, hard water को सॉफ्ट करने में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ नीचे भी दे रखा है आपको हिंदी वर्जन में, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में कठोर जल को मृदु करने में, कांच, साबुन आदि व्यवसाय में, पेट्रोलियम के शोधन में और साबुन धातुओं के निष्कर्षण में, निष्कर्षण या शुद्धिकरण जैसे भी आप इसको प्योर कर सकते हैं मेटल को, तो उसमें भी आपका ये काफ़ी हेल्पफुल होता है washing soda, ओके। तो आई होप आपको ये सारा लेक्चर समझ में आया होगा। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे अब कौन सा बेकिंग सोडा, ओके। तो वेट करिए नेक्स्ट लेक्चर का, तब तक के लिए बाय बाय।